Good morning students, welcome in our EVS class, fourth children. Today we are going to start next part of our fourth chapter, Amrita's story. Okay, so we have started today's story about Amrita's story. की story start कीती पढ़ना, है ना, Amrita कौन से गाउं में रहती थी? Yes, Amrita के गाउं का नाम था खेजडी, और खेजडी क्यों था? क्योंकि वहाँ खेजडी के बहुत सारे टीस थे, ठीक है? और उन ट्रीस के कारण उस प्लेस का नाम खेजडी पढ़ा था. खेजडी कहाँ पढ़े? राजिस्थान में है, राजिस्थान के जोधपूर के पास. तो और आप से मैंने पूछा था कि राजिस्थान के किस इंडिया के मैप में, इंडिया का मैप आप लोगों ने देखा या नहीं देखा? मैंने पूछा था कि इंडिया के मैप में राजिस्थान किस तरफ है किस डारेक्शन में है आप लोग आंसर मुझे नहीं मिला है I hope कि आप ने देखा होगा तो आज मुझे आंसर करिएगा कि किस डारेक्शन में है ठीक है यह जो सामने स्क्रीन पर आपके दिखाई दे रहा है यह ड्रॉइंग आपको आपके फूर्थ चैप्टर की स्टार्टिंग में एक पेज में बनानी है Okay, now we see Amrita's friends Amrita would get up early every morning and greet her friends उसके friends कौन थे Amrita के? Plants and Animals Okay, तो Amrita जो थी वो रोज जल्दी उठ जाती थी और अपने friends को के पास पहुच जाती थी ठीक है? The trees, कौन थे उसके friends? Trees थे She would choose a special tree for the day हर दिन वो एक नया tree choose कर लेती थी और she would put her arms around the trees, trunk and whisper to the tree तो बच्चों वो trees से उसे बहुत प्यार था Trees ही उसके friends थे तो जैसे हम अपने मम्मी को पापा को हग करते न अपने आंच से, हाथों से ऐसे लपेट के पकड़ लेते हैं तो वो ठीक रोज एक पेड़ चूस करती थी उस पेड़ के पास जाकर उसे अपने हाथों से लपेट लेती थी हाथ उसमें उससे चिपक कर उसको उसके पास जाकर कुछ धीरे-धीरे whisper मतलब फुसफुजाना मतलब धीरे-धीरे कुछ बोलती थी क्या बोलती थी वो? Friend, you are strong and beautiful बोलती थी कि friend, तुम strong और beautiful हो उस tree से बोलती थी, है नो? You care of us, तुम हमारी care करते हो Thank you tree, thank you tree, I love you very much Give your strength to me also बोलती थी, वो धन्यवाद करने पहुँच जाती थी रोज एक tree के पास और बोलती थी कि thank you tree, तुम बहुती beautiful और strong हो और तुम हमारी care करते हो, so thank you, है नो? Give your strength to me also तुम अपनी strength, अपनी जो energy है, वो मुझे दो Like Amrita, the other children also had their special trees इसी तरह से Amrita के तरह भी वहां के जो और बच्चे थे Other children थे, उनके भी special trees हुआ करते थे, है नो? They would play for us in the shed of the trees और उन्ही पेडो की छाय में वहां के जो बच्चो थे, खेज़े गाउं के वे खेला करते थे Is there a place near your house, school, or along the road, along the road side, where trees have been planted? तो बच्चो बताएए, there is the time of some questions तो बताएए, आपके आसपास, आपके house के पास, school के पास, या आप जहां से आते जाते हैं तो road के side वाले भाग में कही, plantation आपने देखा है, पौधे लगे भी देखे हैं, पेड लगे भी आपको बताना है, ठेक है? Yes or no Why were they planted there? और उन्हें वहां क्यों, plantation उनका क्यों किया गया है? ये भी लिखना है For any business reason or any reason or not, है ना? जो भी हो, आपको इसको देखना है यहां Have you seen anyone taking care of the trees? Who does this? आपने किसी को देखा है, जैसे अमरिता जैसे care करती है, अमरिता जैसे tree उसके friend है, वैसे आपने किसी को देखा है, care करते विए और जो खेजडी गाओं के लोग थे, वो किस तरह से care करते थे आपने स्टोरी में देखा, तो क्या इस तरह से कोई care करते आप आपने देखा है, plants के, who does this? और अगर कोई करता है, yes or no में लिखेंगे, और अगर yes तो वह कौन है, ठीक है, who does this? Have you seen fruits on any of the tree? Who is this fruits? क्या आपने देखा है, have you seen fruits on any of the tree? पर आपने fruits लगे भी देखा है, who is this fruit? अगर हाँ, yes, तो who is this trees? वो fruits कौन खाता है, ये भी आपको लिखना है, ठीक है बच्चो? ललिता एक जो बच्ची है, उसने फिल किया कि उसके स्कूल के पास वाल पर ग्रास और इसमाल प्लांट ग्रो कर रहे हैं, बहुत से, और वो किसी ने उसने उन्हें लगाया नहीं है, तो आपने भी इसी तरह के छोटे प्लांट्स, ग्रास या ट्रीज देखा है, जो आपके आसपस कहीं ग्रो कर रहे हैं, और जो किसी के द्वारा नहीं लगाए गए है, आपको उस प्लेस का नाम लिखना है, आपने इपने हाउस में देखा है, या प्लेग्राउन में देखा है, या स्कूल में देखा है, तो बच्चो आपने अपने स्कूल में अभी तो आप स्कूल ने आरे बट आपने स्कूल में देखा है ग्राउंड में जो घास निकल आती है वो किसी ने नहीं लगाया है बलकि वो खुद से उगी हुई है यानो वाइड यू फील दे आर ग्रुविंग अन्द ओन आपको ऐसा क्यों फील आपने कैसे फिल किया कि वे खुद से वहां हो गए हैं तो आप कैसे बताएंगे क्योंकि नोवन किसे ने क्योंकि वहां वो नहीं लगाया है नोवन प्लांटेड तेयर ओके प्लांटेड प्लांटेड बच्छु आपको नहीं लगाया है ने आपको बच्छु तो दे आपको प्लांटेड वाइगा ने काम वाइड खालव है